Hello friends, this is Harvinder Singh and welcome to the YouTube channel Learn with Harvinder Singh आदे इस वीडियो भी टासी पढ़ांगे P.S.A.B. Class 12 English दा चेप्टर जिस जना आए A Chameleon जिस दे राइटर हन एंटन चेकव दोस्तो, एंटन चेकव जी एक फिजीशियन, डॉक्टर होन दे नाल नाल एक राइटर भी सान ते उनना ने बहुत ही बदिया शॉर्ट स्टोरी इस लिखिया हन ते डॉक्टर होन दे नाल नाल एक उथर भी सान ते उक एंदे उन दे सान Medicine is my lawful wife Medicine mean is that which you practice that is my lawful wife and literature is my mistress ते इस लिखिया कि this story is about a police superintendent, who is bothered by a man looking for easy money ते यह कहाने कि इस लिखिया एक police superintendent बारे है जो कि एक बंदे नू मिल दा, जो कि easy money अबनाना चाओन दा The man is introduced when he chases down a dog in front of the superintendent and shows him his bleeding finger ते उपन्ता सद्य सामने कदो एंदा कदो एंट्रोडउस हूंदा चदो ओ एक डॉग दा पिच्छा कर रहा हूं दा सुपरिडेंडेंडे सामने ते सुपरिडेंडेंडेंडेंड़न अपने ब्लीडिङ फिंगर है ओ दिखान दा में उंगल तो खुण निकल रहा ते वो बंदा उस पुलिस सुप्रिणेंड़ नो शोग कर दा क्लेमिंग दा डॉग बिट हिम फॉर नो रिजन लिजन ही डिमांडे तो बी कमपन्सेटेट फॉर इस पेइन यह जो परकुलिस सुप्रिणेंड़ रिजन लिजन ही अनलत लिजन ही डाओ कंग्ने रिजन ऐसेट इसह था कि उसने पहला शिग्रेट लगाई डॉग दे मूठ तो बिनए ने तो रिजने है तो बंद ने उसनो वड्ड बेल तो प्रास ओन दे गल ते ताहीं डॉग ने उसन ते रिड़ा सुप्रेटेंड टिस दना उच्छो मलू है ते वो अपना इड़ा स्टेंड हो चेंज करदा रंदा कई वरी उस बंदे दे फेवर वेच गल करदा उस बंदे दना रूकेन ते कई वरी उस दे अगेंस्ट गल करदा ते इन शौर्ट कहाने विच की हुँँद है कि जदो पुलिस सुप्रेटेंडेंड उच्छो मलू है पता लगदा है वी जड़े डॉग न उसनों बाइट किता है पर जदो उसनों बाद वीच पता लगदा है वी जड़े डॉग है ते इस तरह वो बार बार अपनी जड़ी पोजीशन है वो चेंज करदा है ते एंड वीच डॉग नू उस दे उनर कोल जनरल दे प्राकोल पेज़िता जन्द है ते क्योंकि जड़े पुलिस सुप्रेटेंडेंड उच्छो मलू बार बार अपनी पोजीशन है चेंज कर रहा ते ऐस करके कहाणी दना है और कमिलियन क्यों कमिलियन वांग गिर्गिट वांग जड़ा अपना रंगयों बदल रहा आओ उनसी डिटेल वीच इस चेप्टर नू पढ़ दे हां दा पुलिस सुप्रेटेंडेंडेंड उच्छो मलू इस वाकिंग अक्रोस दा मार्केट स्केर वेरिंग अ न्यू ओवर्कोट एंड केरिंग अ पार्सल अंडर हिस आ आउस कि अ Means की फूटनि चया फ्ननी है उस देसं हे इस लेंग अफनक वेर पास्ट चाइई हुई है तब लूगं सगेश कुई ने दिख रहूंत नोइग वी खुली हो यहन, आथे वी खुली हो यहन पट अन्य ज्यादा चुप है कि बैगर भी एक पिखारे वी नहीं है कोई दुकान दे आले दुखी So you bite, you damned brute, Ocho Mello here suddenly Damned brute, ता मतलब है बदमाश ते Ocho Mello नू अवाज आन दी, तो मिननू कट्टे या, तो बदमाश, तो मिननू कट्टे या Let's, don't let him go, biting is prohibited nowadays, hold him मुंडे उसनू जानना दो, कटन वड़न वेच अजकल मनाई है, उसनू फड़के रखो ते या वाज आरिया, Ocho Mello नू, ते होया कि एक डॉग न एक बंदे नू कट देता है, ते ओ बंदे दे, ओ बंदा है शब्द है, ओ कह रहा There is a sound of dog yelping, हून ये dog yelping दा मतलब है कि, yelping दा मतलब है रोना, कि डॉग दी चिखा, डॉग दे रोन दी आ वाज आरिया है Ocho Mello looks in the direction of the sound and sees a dog, hopping on three legs and looking about her, run out of Pichugin's timber yard ते Pichugin होगया बंदे दाना, ते timber yard ना मतलब होगया लकड दी दुपान ते उच्छो मलो है देखते है वी वाज कितों आ रही है, ते देखते है कि जड़ा एक कुत्ता है, तिन लत्ताना, means हो सकते है कि उससी चौत्ती लत्ता हो, injured होए ते hopping दा मतलब है कि उचल उचल के चल रहा, ते होड़ा एक जड़ा डौग है वो तिन लत्ताना, पिचुगिंदी लकड दी दुपान तो बाहर आ रहे है एक बंदा जिसने स्टार्स कॉटन शर्ट पाई हुई है ते उसने कोट पाया हुए है ते कोट दे बटन उसने बंद नहीं किते हुए हो उस डौग दा पिच्छा कर रहा ही रंस आफ्टर हर एंड थ्रोइंग इस बोड़ी फ़वर्ड फॉल्स डाउन एंड सीजिस दा डौग बाई हर हाइंड लेक्स हाइंड लेक्स दा मितलब है पिच्छलियां लत्ता हुए हो बंदा डौग दा पिच्छा कर दा है ते उचल दे उचल के डिक जान दा है ते दे डौग नो वो उस दियां पिच्छलियां लत्ता ना लो फड्लन दा वन्स मोर देर इस यल्पिंग एंड शाउट ओफ दोंट लेट गो ते उस तो बाद डौग दे रोण दी डौग दी चिक्कन दी आवाज आंदिया ते व बंदा कंदर जिस ने डौग नो फड़िया लेट को वी इसनो जानना दो स्लीपे काउंटेनेंसेस आर प्रोटोडेट फ्रॉम दे शॉप्स एंड सून अ क्राउड विट सीम्स तू हैव स्प्रंग आउट ओफ द अर्थ इस गैदर राउंड दा टिंबर यार्ड काउंटेनेंसेस अर्थ उन्दा फेसेस मूं ते हुन जमीन तो ही जड़े लोक आ गए ते जड़े लगकर दे दुगाने उस ते आलेद वाले काफी लोक है कठे हो गए इट लुक्स लाइक रो यूर ओनर सेस दा पुलिसमेन ते पुलिस वाले ने क्या कि यह लगदा कि यह चगड़ा खड़ा हो गया ओचो मैलो मेक्स हाफ तरन तो दे लेफ्ट तो दे लेफ्ट तो दे लेफ्ट साइड नो हाफ तरन लेया ते लेड़ी पीड़ वाल उस वाल चला गया ओचो मैलो ने देख्या कि ओबंदा जिस दे गल चला पहला ही जिस बंदे दी गल कर चुक्या जो कि डॉग दे पिछे जा रहा से गा जिसने डॉग नो फड़या से गा ते ओव लकड़ दी दुकान दे बाहर खडा से गा ते उस बंदे दा राइट हैंड हवा वेट से गा ते ओपने ब्लीडिंग फिंगर नो लोका नो दिखा रहा से हो दिखा रहा से गी उस दी फिंगर तो उस दी उंगल तो खून आ रहा ते उस बंदे दा फेस किस तरह से गा हाफ ड्रंकन से गा वी नशीला जा उस बंदे दा फेस से गा आ है लगिल्ड ईस दा फेस ऊपड्र लिख़िसा कि मैं तो देख लांगा तो बढमाश टो ठग मैं ते नो देख लांगा तो उसदी फिंगर किस्तरह लग रही सीगी फ्लैग ओफ विक्ट्री जित दा चंटा जे तो निशानी लग्री सी कि उस दी उंगल थैसे उपलाज भान के उस समय दे लॉस्टिकरी जे कोई कुछ्टा जिसे नूँ वढवजा देता जंदा जेड़े बंदे नूँ वढ़े है उसनू मोभजा मिलता है ते हुन हुरुके नू लग रहा है कि उसनू मुआवजा मिलूगा ते ऐस करके उसी जड़ी उंगल नू फ्लैग ओ विक्ट्री अत्थे कहा गया है इन दिस मैन ओचो मैलो रिकोगनाइजिस हुकिन दा गोल्ट स्मित ते ओचो मैलो पुली सुपरिटेंडड ने पचान ले उस बंदे नू ते ओ बंदा है जज़न उस दना है हुरुके न है वो एक गोल्ट स्मित है वो एक सुनार है मजल दा मतलब हुंदा है नूस दे माउथ ते हुड़ा थे कलप्रिट मुजरिम किसनो क्या गया है कि एथे वो डॉग नू वाइट पपी नू क्या गया है कि एथे वो एक मुल्जम है ते हुज़ा जड़ा शाप फेस है यह शाप नूस दे माउथ है ते यलो पैच है उस दी बैक ते जड़ा डॉग है वो एक रहा है ट्रेंबलिंग वाल ओवर वी ओकंबर है ते उस दी एक खाव विच मिजरी दुख भी है ते टरर डर भी है ते हुन पुलिस उप्रिडेंडेंट आगया वो पूछद है कि तुसी सार की है गल है किस बार है कि तुसी सारे अदर क्यों ते तु अपने फिंगर वेव क्यों कर रहे है ते कौन बंदा है जड़ा चिलाया ते हुन किये कि पुलिस उप्रिडेंडेंड ओचो मेलो इंक्व I was walking along here, not interfering with anyone, your honor, who can begin scoffing into his fist. ते खंगदे हुए हुरुके ने क्या कि मैं थो लंग रहा सिगा, कि मैं किसे विच इंटरफेर भी नहीं कर रहा सिगा? I was talking about firewood to mitry mitrych, when this low brute, for no rhyme or reason, bit my finger. You must excuse, I am a working man, mine is fine work, I must have damages. For I shan't be able to use this finger for a week, may be. It's not even the law, your honor, that one should put up with it from a beast. If everyone is going to be bitten, life won't be worth living. ते हुन रुके न कहरे है कि मैं तो लंग रहा सिगा, मैं firewood दे बारे गल्लां कर रहा सिगा, मिटरी मिटरिच तो जदू है low brute, low brute ता मतलब किया जाला हमने, बिना किसे reason दे, बिना किसे गल्द दे, मैं नूँ वड़ देता है, ते किनने वड़ दे है, डॉग ने वड़ दे है, ते हुन मैं working मैंना मेरा काफी बरिक्की दा कम है, fine work मतलब की बरिक्की दा कम, कोकि ओ एक सुना रहा है, I must have damages, जिसकी मैंनो मुआवजा मिलना भी चाहिद है, कोकि मैं अपने फिंगर नूँ एक हफ्ते ले यूज नहीं कर पावांगा, ते हुन law कानून भी उससे favor वेच चाह, ते जे हर किसे नूँ डॉग सवड़ दे रहनगे, ते life या worth living, जीन लाया की नहीं होईगी, हम, very good, says Ocho Maloo sternly, cuffing and raising his eyebrows, sternly दा मतलब उन्दा सकती नाल, ते सकती नाल उसने कया, Ocho Maloo ने की, very good, very good, whose dog is it, I won't let this pass, I'll teach them to let their dogs run all over the place, it's time, these gentry were looked after, if they don't obey the regulations, when he is fined, the black guard, I'll teach them what it means to keep dogs and such stray cattle, I'll give him a lesson, ते हुन, Ocho Maloo कंदा की, very good, बहुत बहुत वदी या, गल या, किस दा डॉग है, ते हुन, असी इस गल नू जाननी देना, ते असी हुनना लोकानू सबग सिखा मांगे, जड़े अपने dogs नू खुला चट देने, ते gentry दा मतलब है लोक, ते हुन, आया समा आ गया कि, एनना लोक का वल त्यान दिता जाए, जए एनना ने रूल्स नू फॉलो ना कित था, ते जदो, फाइन हुएगा उस बंदेनू, ता उस ब्लैक गार्ड, प्लैक गार्ड दा मतलब हुएगा, ते हुन, अथे जड़ा उच्छों मेलो है, पुलिस उप्रीडेंड और डॉग दे उनना नू सबख सिखान दी गलो कह रहा, यल्ट्रिन, क्राइसर सुप्रीडेंड, अड्रेसिंग दा पुलिसमेंड, फाइंड आउच्छों मेलो पुलिसमेंड नू पुलांदा येल्ट्रेंड, ते फिर उसनू कहन दा कि पता करो कि ये डॉग के दा एक रिपोर्ड बनाओ, ते ये डॉग मस्पी स्ट्रेंगल, स्ट्रेंगल दा मतलब है कि गला कोट के मार देना चाहिएदा, बिदाउट डिले बिना दे रही तो, कि ये डॉग है पागल ही है, ते ये कि दा डॉग है मैं, ये मैं पुछ रहा है, आई फैंसी, इट्स जनरल जिगलोव, सेट समवन इन दा क्राउड, ते पीड विचे एक बंदे ने कहा कि मिननू ये लग दा, आई फैंसी दा मतलब है कि मिननू ये लग रहा है, कि ये जनरल जिगलो दा डॉग है, कि डॉग दा मालक जनरल जिगलो है, जनरल जिगलो है, हम, help me off with my coat, Yeldrin, it's frightfully hot, it must be a sign of rain, there's one thing I can't make out, how it came to bite you, Ocho Mello turns to Rukin, surely it couldn't reach your finger, it's a little dog, and you are a great hulking fellow, you must have scratched your finger with a nail, and then the idea struck to you, to get damages for it, we all know, you sort, I know, you devils, ते होन उसनों पता लग गया हुए, जनरल जिगलो हुदा डॉग है, ते होनों, Ocho Mello की के रहे, जनरल जिगलो हुदा, Yeldrin, मेरा coat उतारो, एथे बहुत ज़्यादा गर्मी है, लगदा कि महीं पैण वाला है, महीं पैण दे निशाननी है, पर मैंनों एक गल्दी समझ नहीं आई कि कुट्य नट तेन्हों किस तरह वड़्या, ते होन तेड़ा, Ocho Mello केंदर कि, ए तेरी उंगलवल ते पहुचे नहीं सगदा, ए ते छोटा जा डॉग है, ते तू है फलकिंग फैलो कि तू वड़्डा बन्दा है, ते हो सगद है कि तू ही नियल देनाल, किल देनाल, अपने फिंगर नू स्क्रेच कर ले हो ना, ते तेरे मन वेच आइडिया आगया हो ना कि तू मुआवजा ले ले हैं, कि मैं तेरे वर्गे लोग का नू जान दा, तेरे वर्गे डैविल्स नू मैं जान दा, ते होन पीड विच एक बंदे ने गया कि जड़ा हुरू के ना, उसने डॉग दे फेस जोपर सिगरेट रखती सी मजाक विच फॉर जोग, ते डॉग विच एननी सेंस है गिए तू स्नेप दा, मतलब है कटना के डॉग विच एननी सेंस है गिए जो उसनों कुई तंग ते होन पीड विच एक बंदे ने आया किया। ते स्क्वें टाइधा मतलब उन्दा पहेंगे ते यह चूट है पहेंगे ते तू ते कुछ देखे नीत यह चूट क्यों बोल रहे हैं। ते हिस ओनर है ते कौन हिस ओनर है उच्चो मेलो ते जड़ा उच्चो मेलो है वाइस जेंटलमेन है। ते वो यह दिखेगा कि कौन बंदा सच कह रहे है ते कौन चूट कह रहे है। ते जे मैं चूट भी कह रहे है ते कौट नूँ डिसाइड करन दे ते या ते लौवेच है ते आज कल असी हर कोई बराबर है। ते मेरा अपना प्रापुलिस विच है ते मैं तो नूँ अगल कह दा। ते हुन रूके ने जड़े बंदे ने कहा कि उसने सिगरेट रखती सी ते उसनल या बहस बाजी कर रहा। डॉंट आर्ग्यू बहस ना करो। नो, ड़ेट नूट दा जेनरल स्टॉक सेज दा पुलिसमें विद प्रोफाउंड कन्विक्शन। ते जड़ेट ने कहा कि डॉंट आर्ग्यू बहस ना करो। ते काफी कन्विक्शन ना लो ने गया कि क्यों उसने गया कि जड़ेल को रिस्तरा दे डॉंट उंदे नी ते उसने गोले शिकारी कुट्टे हुंदे ने ते पुलिस वाले ने क्या हांजी कि मैंनु इस गल्दा पताया हुंदे यू ना लो ने क्या ते पुलिस वाले ने क्या हांजी कि मैंनु इस गल्दा पताया I know it too, the general has valuable dogs through bread and this is goodness knows what No coat, no shape, a low creature and to keep a dog like that, where's the sense of it? If a dog like that were to turn up in Petersburg और Moscow ते है शेरा दिन आने Do you know what would happen? They would not worry about the law, they would strangle it in a twinkling. You mean injured Rookin and we can't let them at a drop, we must give them a lesson, it's high time Then it happened to me that the police had a dog that he was not a general dog Then it happened to me that the stand changed, then it was a male who said that I know it too I know it too, I know it too, I know it too, I know it too, that the general has valuable dogs Through bread and the dog has a very good shape, the dog has a very good shape Then it is a dog, it is a low creature Then it is a dog who will be? This dog will be a sense of it? This dog will be a sense of it, which logic will be a dog Then it is a dog in Petersburg, Moscow, Moscow, in the area, so you know what it is They will know how to do it, you know it They will not have to do it, they will never do it, they will do it They will struggle with the dog, they will kill it and kill it They are injured, they will know the dog Then it is a time to learn the dog to learn the dog Then it is a time to learn the dog नहीं है तो उस्ता स्टेंड कुछ हो रहा है ते ऐस करके कदे हो रूकिन दे फेवर विच गल कर दा कि जद उसनों पता लगदे कि जनरल दा डॉग है येस मेभी इट जनरल से इस दा पुलिसमें तिंकिंग अलाउड इस नौट रिटन ओन इस फेस आईसा वन लाइक डैट द इस आञे पुलिस वाले नेगा कि में न में लगदा कि जनरल दा इडॉग है ये डॉग दे फेस दे नहीं लिख रहा है पड मैं इस तerna दा ड्ड़ जनर दे यार्ढ विच जनर्ल दे वेडे विच पर पिर विच्च वाजए कि यह जनरल दाई डॉग है hmm help me on with my overcoat yeldrin my lad the wind's getting up I am cold you take it to generals and inquire there say I found it and send it and tell them not to let it out into the street it may be a valuable dog and if every swine goes stinking a cigar in his mouth it will soon be ruined a dog is a delicate animal and you put your hand down you block head it's no use displaying your fool of a finger it's your own fault तेहून उच्च मेल नूँ ए लग रहा है कि यह जड़ा डॉग है ए है गा जनरल दा तेहून यeldrin नूँ क्या की कह रहा है कि मेरे बच्चे में नूँ कूट पर ना दे तेहून हवा चल रही है ते मैं भी काफी ठंडा हो चुक्या अब्जाइए तेहून है तेह्ट एस तरह कर कि डॉग नूँ जड़े ले जाग जा ते उथे जाके इंक्वैरी कर तेह्याइट उन्हू जैस डॉग नूँ लभ्या ते तेही प्जय क्जय अ तेह्या जैन्यू नूँ आ कहती आधी कि डॉग नू पूरग झाएट बया के है कि डॉग बड़ा नाजूक है ते उस तो बाद हो रूकिन की यंदा कि तो इसे मुवेच उंगल पाती है यू ब्लॉक है दा मतलब है मूरक ते हून ते नू अपनी मूरक ता नार फिंगर दिखान दी भी कोई लोड नहीं है तेरी अपनी गलती है ते हून जड़ा उच्छ अधिखान की हुए कि जन्रल दा कोग का विए ते उस तना की है उस तना की है उस दना प्रों हर अभी मू प्रों हर नू कहन दे है ते अटर आए बोलाग नू कहन दे ना उट गाय ओड़ा दे लिए नाईडिया में यह नेवर है लॉक लाइड कंद की बहुत वदी It's a stray dog. There's no need to waste time talking about it. Since he's a stray dog, a stray dog it is. It must be destroyed and that's all about it. ते हुन उचो मैं लोग कन दे की time waste करन दे हुन कोई फैदा नहीं. यह stray dog है अब आरा कुता है. ते हुन इस दे बारे time waste करन दे कोई फैदा नहीं. ते है यह stray dog है ते इसनो destroy करना चाहिए थे हुन गल खतम. ते है उचो मैं लोग कन दे तो उसस बाद प्रोहर की कन दे. It's not a dog. प्रोहर गोस ओन. It belongs to the general's brother who arrived the other day. Our master does not care for hounds. But his honor is fond of them. ते हुन प्रोहर दसरे भी किस दा दोग है? प्रोहर कन दे सादा डोग ते नहीं है. प्रोहर दे ब्रदर दा डोग है जो कि उस दिन आया सिखा. ते टेड़ सादा मालक है और डोग स्थी हांट दा मतलब अथे डोग है कि यो डोग स्थी केर नहीं करदा पर हुन दे केर नहीं करदा. यू दोंट से हिस एक्सिलेंशी स्ब्रदर इस हेर व्लेडमी रिवेंच इनकोर्स ओचो मेलो और इस होल फेस भीम्स विद अस्टेटिक स्माइल. वेल, I never and I didn't know he has come on a visit. ते नहीं ऊच्छो मेलो उन्हों फाईनली पता लग गया कि जड़ा डोग है जनरल दे ब्रदर था जनरल दे ब्रदर था ना है व्लेडमी रिवेंच ते फिर ऊपिर मीं Kap lookin मेलो और नोंटे होल और दानी है ते उस्टेश वेच एक एथेड स्टैक एक जॉइफूल आ जन केंदा कि मिन्न इस गल्दा पता ही निसी ही ओवी विजिट ते अदर आय होय हन। ते प्रोहर केंदा येस। वेल, I never, he couldn't stay away from his brother and there I didn't know। So this is his honours dog, delighted to hear it, take it, it's not a bad pup, a lively creature। Snapped at this fellow's finger, ha ha ha, come while you are shivering, arr arr arr, the rogues angry, a nice little pup ते हुन उच्चों मैं लो कन दे कि मिन्नु पता ही निसी का कि जन्रल दे ब्रदर भी आय होय ने, ते वो अपने प्रातों दूर भी नहीं रह सकते। ते ये जड़ डॉग है, is his honours dog, भी ये जन्रल दे ब्रदर दा डॉग है। मिन्नु एगल सुन के बहुत खुशी हुई, इस dog नु लाज होते है, bad pup बुरा dog थे हाई नहीं है, ते लाइवले creature है। ते dog ने इस fellow's finger नु वड़ता सिगा। जड़ डॉग नु की कहनता है, उच्छा मताओ, डॉग नु कहनता है कि अधर आजा है, तो कंब की हो रहा है। जड़ रोक संग्री हुण बिटीटा बदमाश बंदा जड़ा ठाग गया। जड़े विचे थे, रोकनों के आगया, रोकनों के आगया। नाइस लिटल पप, यह तो बहुत बद्या पप है। प्रोहर कॉल्स अडॉग को यह वाक सावे रॉग तेमबर याद विद हर। जड़ लाफस से ठूग नु लाफसे ठूए। ते रड़े लोग की है वो हुरूकिन ते हस दें दे, लोग हुरूकिन ते क्यों हस दें क्योंकि उसनों कंपंसेशन मुआवजा मिल नहीं पाया I'll make you smart yet, ओचो मेल लो threatens him and wrapping himself in his great code goes on his way across the square ते फिर ओचो मेलो हुरूकिन तमकी दें दे, कि मैं तेनू smart में आवाँगा ते अपना कोट पान दे, ते चौंक तो चला जान दे ते हूँ असी इस part विच की देख्या, इस lesson विच असी की देख्या असी यह देख्या कि पुलिस सुपरिटनेंट उच्छो में लोग अपना स्टैंस है बार-बार चेंज कर रहा कि जदो उसनों पदा लगदा कि यह जड़ा डॉग है जन्रल दे प्राद है ते हूँ रूकिन दे अगेंस्ट हो जान्द है पर जदो उसनों पहला कई वरी आया लगदा कि यह जन्रल दा डॉग नहीं है ता हूँ रूकिन दे फेवर वेच गल करता है ते हूँ सिचुएशन दे अपनी जड़ी पुजीशन ने अपना जड़ा स्टैंस हो चेंज करता है ते ऐस करके वो इसनों कमेलियन नल कंपेर कि किता गया है ते जड़ा इस कहानी दे टाइटल है वो बिल्कुल ठीक है क्योंकि अथे ओचों मेलो अपनी जड़ी पुजीशन ने अपना जड़ा स्टैंस बार बार चेंज कर रहा है ते मिन्नू पुरी उमीद है कि आप सारे नों यह कहानी बहुत ही चंगी तरह समझ आ ग सत्स्रीयकार